दोस्तों, क्या आप भी कुछ इस प्रकार से अपना multiple clone video बनाना चाहते हैं? तो इस video को फुल वॉच कीजिए। आज मैं kinemaster के सहायता से इस प्रकार से clone video आपको बनाना सिखाऊंगा। तो चलिए kinemaster में चलते हैं और इस प्रकार का वीडियो बहुत ही आसानी से बनाना सीखते हैं।
दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने kinemaster में आना है। न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करने के बाद नाइन इस टू सोलह का रेशियो चूज कर लेना है। उसके बाद क्रिएट पर आपको क्लिक कर देना है। जो वीडियो आप शूट किए हैं उस वीडियो को आपको यहाँ से ले लेना है। तो दोस्तों, यहाँ पर वीडियो आ चुका है। सबसे पहले आपको मैं दिखा देता हूँ आपको शूट किस प्रकार से करना है। सिर्फ चल के एक तरफ से दूसरे तरफ चले जाना है। तो इस प्रकार से आपको वीडियो शूट कर लेना है और एक खाली बैकग्राउंड भी आपको शूट कर लेना होगा। तो वीडियो पर इसका बैकग्राउंड आपको कैप्चर करना होगा। इसके लिए बॉक्स पर क्लिक कीजिए और कैप्चर एंड सेव कर लीजिए। तो इसका बैकग्राउंड यहाँ पर कैप्चर हो चुका है। अब यहाँ पर मैं चलता हूँ, देख अब एडिटिंग की तरफ चलते हैं। यहाँ पर मैं आना स्टार्ट कर रहा हूँ। तो इसका आगे वाला जो पार्ट है वो बेकार है, इसको यहाँ से ट्रिम करके यहाँ से मैं लेफ्ट में ट्रिम कर दूंगा। फिर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत बड़ा लंबा वीडियो है। तो यहाँ से मैं जो अभी एक्स्ट्रा पार्ट है इसको यहाँ से ट्रिम करके यहाँ से राइट में ट्रिम करके हटा देता हूँ। अब आपको लेयर पर जाना है, मीडिया पर जाना है और कोई भी एक वाइट इमेज आपको यहाँ से ले लेना है और इसको बड़ा कर लेना है। ऐसे बड़ा करके आपको ऐसे फुल कर लेना है। जितना बड़ा आपका पूरा स्क्रीन है उतना बड़ा आपको ऐसे फुल कर लेना है। फुल करके पूरा स्क्रीन पर आपको कर देना है। इसको पूरा वीडियो में आपको अप्लाई कर लेना है। अब आपको वाइट वाला बैकग्राउंड पर आपको क्लिक करना है और इसका कलर आपको ग्रीन कर लेना है। तो चलिए इसका कलर मैं ग्रीन कर लेता हूँ और यहाँ से ओके कर देता हूँ। दोस्तों, अब आपको इस ग्रीन स्क्रीन वाला बैकग्राउंड पर आपको क्लिक करना है और चाबी पर यहाँ पर क्लिक कर देना है और थोड़ा सा वीडियो थोड़ा सा वीडियो हल्का ऐसे बढ़ाकर इसको उंगली की सहायता से आपको ऐसे कर लेना है। फिर से थोड़ा आगे बढ़ाना है और इसको ऐसे करते जाना है। फिर से आगे बढ़ाना है और आपको ऐसे करते जाना है। फिर से थोड़ा आगे बढ़ाकर इसको यहाँ पर लाकर ऐसे करते जाना है। फिर से हम थोड़ा आगे बढ़ाएंगे वीडियो को और ऐसे कर देंगे। फिर से थोड़ा आगे बढ़ाना है और इस प्रकार से आपको अप्लाई करते जाना है। तो दोस्तों, वीडियो कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। अब इस वीडियो को आपको फुल एचडी में सेव कर लेना होगा। फिर से आपको न्यू प्रोजेक्ट पे जाना होगा। नाइन इज टू सोलह का रेशियो चूज करने के बाद क्रिएट पर आपको क्लिक कर देना होगा और जो वीडियो अभी अभी आप सेव किए हैं उस वीडियो को आपको फिर से यहाँ पर ले लेना है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं वीडियो आ चुका है। यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर पूरा स्क्रीन से जब हम बाहर आते हैं, यहाँ पर स्क्रीन से पूरा हम बाहर आ रहे हैं। तो यहाँ पर आपको फिर से लेयर पर जाना है और मीडिया पर जाना है और जो वीडियो आप सेव किए हुए सेम वीडियो आपको यहाँ पर लाना है। तो इस प्रकार से वीडियो आ चुका है। नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, स्लिप्ट स्क्रीन पर जाना है, इसको फुल यहाँ से आपको कर लेना है। फिर से आपको इस वीडियो पर आपको क्लिक करना है। नीचे की तरफ स्क्रॉल करने के बाद आपको जाना है क्रोमा की में। क्रोमा की में आने के बाद इसको अनेबल कर देना है। फिर से आपको वीडियो को यहाँ स्क्रॉल करके देखना है। यहाँ पर देख सकते हैं कि दो, दो आदमी यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ पर आना है आपको फिर से लेयर पर जाना है, मीडिया पर जाना है और फिर से सेम वीडियो आपको यहाँ पर ले लेना है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ सेम वीडियो आ चुका है। फिर से नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, स्लिप्ट स्क्रीन पर जाना है, इसको फुल यहाँ से कर देना है। फुल करने के बाद फिर से इस वीडियो पर आपको क्लिक करना है, नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और क्रोमा की में जाकर इसको आपको ऑन कर लेना है और मास्क पर जाकर इसको आपको एडजस्ट कर लेना होगा। तो आगे बढ़ाकर मैं देख लेता हूँ, इस प्रकार से आपको एडजस्ट कुछ कर लेना होगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगा। अब आपको मीडिया पर जाना है और कोई भी एक वाइट बैकग्राउंड यहाँ से आपको ले लेना है इस प्रकार से। अब यहाँ पर ये जो आपका लास्ट वाला वीडियो है उसके बराबर में इसको एक्स्ट्रा पार्ट को कट करके यहाँ से आपको हटा देना है। तो यहाँ पर कट करके मैं हटा चुका हूँ। अब आपको इस वीडियो को आपको सेव कर लेना होगा फुल एचडी में। दोस्तों फिर से आपको न्यू प्रोजेक्ट पर जाना होगा, नाइन इस टू सोलह का रेशियो चूज करने के बाद क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब आपको खाली बैकग्राउंड ले लेना है जो आप कैप्चर किए हुए थे। खाली बैकग्राउंड यहाँ पर मैं ले लेता हूँ और इसका लेंथ आपको बढ़ा लेना है। अब आपको लेयर पर जाना है, मीडिया पर जाना है, जो वीडियो अभी आप सेव किए हैं उस वीडियो को यहाँ पर आपको ले लेना है और यहाँ पर डबल टैप कीजिएगा तो फुल स्क्रीन में हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ग्रीन स्क्रीन है। तो फिर से आपको लेयर पर क्लिक करना होगा, मीडिया पर जाना होगा और फिर से सेम वीडियो आपको यहाँ से ले लेना है। तो यहाँ पर मैं सेम वीडियो फिर से यहाँ पर ले ले लेता हूँ और यहाँ पर आपको डबल टैप करना है। तो इस प्रकार से फुल हो जाएगा। अब आपको नीचे वाला जो वीडियो है उस पर क्लिक करके नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और क्रोमा की में जाना है और इसको इनेबल कर देना है। फिर आप फर्स्ट वाला जो वीडियो है उस पर क्लिक करना है, फिर से नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और क्रोमा की में जाकर फिर से इसको आपको इनेबल कर देना है। तो दोस्तों चलिए वीडियो चला कर देखते हैं किस प्रकार से बना है। आपको कुछ इस प्रकार से वीडियो आपको देखने को मिलेगा। अब इस वीडियो को आपको सेव कर लेना है फुल एचडी में और आपका वीडियो रेडी हो चुका है।